जानकारी दर्शकों तक पहुँचाने के लिए। तो वहीं आगे बढ़ते हैं। इस साल भी छठ से पहले दिवाली के आसपास दिल्ली की यमुना नदी में सफेद झाग की भरमार है। यमुना में सफेद जहर को लेकर अब सियासत भी तेज हो गई है। India News ऐसा पहला चैनल है जिसने यमुना नदी में सफेद झाग को लेकर आपको रिपोर्ट दिखाई थी। यमुना नदी का हाल क्या है ये हमने आपको दिखाया था। हमारे सहयोगी आदित्य ने यमुना नदी की क्या स्थिति है ग्राउंड जीरो से जाकर जब कवर किया तो वो सोशल मीडिया पर इस तरीके से वायरल हुई कि अब इस पूरे मामले को लेकर राजनीति हो रही है। इस साल भी यमुना नदी में झाग की भरमार है और यमुना नदी में प्रदूषण का स्तर इस साल भी जो है वो किस तरीके से खतरनाक स्तर पर पहुँचता हुआ नजर आ रहा है, वो इन तस्वीरों को देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं। और हर साल की तरह इस बार भी इस पूरे मामले को लेकर सियासत जो है वो शुरू हो चुकी है। बीजेपी के तमाम नेताओं के पहुँचने का सिलसिला सुबह से कालिंदी कुंज के यमुना बराज पर जारी है। सफेद झाग के बीच वो लगातार आम आदमी पार्टी की सरकार को घेर रहे हैं। लेकिन बड़ा सवाल जो India News लगातार अपनी इस मुहिम के जरिए पूछ रहा है कि आखिर इस मैली यमुना का जिम्मेदार कौन, आखिर इस झाग भरी यमुना का गुनहगार कौन। ये जो तस्वीरें इस वक्त आप अपने टेलीविजन स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये India News के सहयोगी आदित्य हैं। और किस तरीके से उन्होंने जब पहले दिन इस खबर को कवर किया और यमुना की स्थिति दिखाई, उसके बाद सभी लोगों की नींद टूटी। और ऐसा लग रहा है इन तस्वीरों को देखकर आदित्य जहां आपको नजर आ रहे हैं कि वो किन्हीं बादलों के बीच में हैं और बादलों का सैर करते हुए वो वहां से निकल रहे हैं। लेकिन यकीन मानिए ये कोई बादल नहीं है, ये कहीं बर्फबारी नहीं हुई है, बल्कि ये दिल्ली की यमुना है। वही यमुना जो दिल्ली की लाइफलाइन है, वही यमुना जिसे थेम्स बनाने के दावे किए गए थे, वही यमुना जिसमें डुबकी लगाने की बात जो है वो कही जा रही थी। लेकिन यथास्थिति क्या है वो इन तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आखिर यमुना में डुबकी लगाना तो दूर, यमुना के पानी को छूने मात्र से कितनी गंभीर बीमारियों का खतरा है वो आप अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि पानी कहीं नजर नहीं आता, केवल और केवल झाग नजर आता है। जो हम तो वहीं जिस तरीके से यमुना की स्थिति है इसको लेकर आखिर दिल्ली के आम लोगों का क्या कुछ सोचना है ये भी हम आपको सुनवाते हैं। और फिर सुनिए कि आखिर दिल्ली के पर्यावरण मंत्री gopal rai क्या कुछ कह रहे हैं।
करने आए हुए हैं। तीन साल से हम यहाँ यमुना सफाई कर रहे हैं और हमें यमुना सफाई करके बहुत अच्छा महसूस होता है, क्योंकि हम यमुना को जैसे गंगा को माता मानते हैं, ऐसे यमुना को भी अपनी माता मानते हैं। पर जो सरकार है उनका ध्यान इसकी तरफ बिल्कुल नहीं है। सरकार को जब भी याद आता है जब पूर्वांचल का सबसे बड़ा त्यौहार छठ पर्व आता है, और सरकार तीन सौ पैंसठ दिन सोती रहती है। सरकारों को बजट तो पास होता है पर सरकार लगता है कहीं यूज नहीं करती। ऐसा क्या है कि दिल्ली में ही बाईस किलोमीटर की जो रेंज है वही सबसे ज़्यादा प्रदूषित है।
आप उत्तर प्रदेश बगल में लगता है दिल्ली के, आप उत्तर प्रदेश में जाएंगे मथुरा आगरा साइड, वहाँ यमुना बहुत साफ है, सरयू नदी है वो इतनी साफ है। ऐसा क्या है कि दिल्ली में ही 22 किलोमीटर की रेंज में यमुना खराब है।
हम लोग ये सफाई अभी यमुना की कर रहे हैं, जितना भी ये तट पे आया हुआ है बाहर में, जितना भी ये कचरा जो बह के आ रहा है वो साइड में आ गया, हम लोग बस उसका सफाई कर रहे हैं। और अंदर जितना इसमें पॉल्यूशन बह रहा है, इसमें अंदर जितना सारा कचरा बह रहा है वो उसका तो सफाई हम लोग कर नहीं पा रहे। हम लोग जितना अपने से पॉसिबल हो रहा है हम लोग उसका सफाई कर ले रहे हैं। और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं ये यमुना नदी है, इसमें 80% तक केमिकल बह रहा है, बस नाला बह रहा है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि ये अब नदी बच गई है, ये अब मरने के कगार पे, आने वाले 3 से 4 सालों में ये एकदम विलुप्त हो जाएगी, इसमें सिर्फ नाला ही बचेगा। वो तो अभी थोड़ा बारिश हुआ है जिस वजह से थोड़ा इसमें पानी ज़्यादा है। अगर कुछ दिन, अब अगर आप कुछ दिन पहले आते तो बस इसमें थोड़ा सा नाला बह रहा मिलता आपको और कुछ भी नहीं। और हमारे अकेले के कहने से, इतने हमारा ग्रुप है बाई एस एस फाउंडेशन हमारा एन जी ओ है, उसे हमारे करने से बस ये नहीं हो रहा है कि पूरा इतने से ही सारा कुछ नहीं हो जाएगा, और भी लोगों को इसके लिए करना पड़ेगा, सब मिल के करें तब जाकर के हम लोग बचा सकते हैं हमारे ये नदी को, यमुना नदी को।
दिल्ली सरकार के हर काम को ठप किया इन भाजपा के लोगों ने, लेकिन अब सारे काम तेजी से हो रहे हैं। छठ पूजा भी धूमधाम से मनाई जाएगी, उसकी भी तैयारी हो रही है। भाजपा की जहां सरकारें हैं वहां की चिंता कर लें भाजपा के लोग। अपने केंद्रीय पर्यावरण मंत्री से कहें कुछ तो कर लो भाई, सोने से तो काम नहीं चलेगा। उनकी तो पूरी केंद्र में सरकार है। गंदा पानी भेज रहा है कौन? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश से गंदा पानी भेजते हैं, फिर जाके फोटो खिंचवाते हैं। वो गंदा पानी भेज रहे हैं, हम पानी को साफ कर रहे हैं और साफ करेंगे। हमारा काम।
यमुना जी में जो 18 बड़े नाले और कुल मिलाकर के 32 छोटे बड़े नाले, जिसकी जिम्मेदारी दिल्ली सरकार की थी, केजरीवाल सरकार की थी, जिस बात के लिए इन्होंने 3000 करोड़ रुपए केंद्र सरकार से इनको मिले यमुना जी की स्वच्छता के लिए, जो बड़े नाले इसमें गिरते हैं, यमुना जी में आते हैं, उनके मुहाने पर बड़े ट्रीटमेंट प्लांट, सीटीपी प्लांट्स लगने चाहिए थे। वो 3000 करोड़ रुपए भी भ्रष्टाचार की भेंट चढ़े और कोई सीटीपी प्लांट बड़े नालों के मुहाने पर, यमुना जी के मुहाने पर नहीं लगा है, जिसके कारण से गंदा पानी, मलमूत्र वाला सीवेज वाटर यमुना जी में जाता है।
बीजेपी का रिएक्शन आपने सुना, आम आदमी पार्टी का आपने सुना, अब कांग्रेस का भी रिएक्शन आप सुन लीजिए। हमारे सहयोगी आनंद सिंह ने कांग्रेस के राज्यसभा सांसद प्रमोद तिवारी से बातचीत की है।
सर, India News ने एक मुहिम चलाई है, यमुना में गंदगी। छठ का महापर्व आ रहा है, आस्था का महापर्व है, लाखों श्रद्धालु अर्घ देने यमुना के घाटों पे जाते हैं और फिर से वही टॉक्सिक फोम यमुना के चारों तरफ देखा जा रहा है और उसी टॉक्सिक फोम के बीच में भी हमने देखा है पिछले कई सालों से लगातार छठ व्रती जो हैं, श्रद्धालु जो हैं, उसी में अर्घ जाकर देते हैं। तो इस पे आप क्या कहेंगे सर?
देखिए, ये स्वास्थ्य से खिलवाड़ है दिल्ली वासियों के, और विशेष रूप से जो छठ के दिन पूजा अर्चना करने जाते हैं और सबको मालूम है कि वो जल जहाँ होता है वहीं पूजा होती है, यहाँ यमुना नदी है उसी किनारे पूजा होती है। आखिर क्यों झाग जो देख के डर लग रहा है? झाग नहीं है वो, वो तो पोल्यूशन है, वो पूरी तरह प्रदूषण है, वो पूरी तरीके से स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। क्यों नहीं आम आदमी पार्टी की सरकार इसे साफ कराती? क्यों नहीं केंद्र जिनका गंगा नियंत्रण बोर्ड और क्या-क्या चल रहा है वो क्यों नहीं इसे प्रदूषण से मुक्त करते? तो लोगों की भावनाओं और आस्था से खिलवाड़ करने के लिए मैं दोषी मानता हूं आम आदमी पार्टी केजरीवाल जी की और भारतीय जनता पार्टी मोदी जी की। ये दोनों मिलकर दिल्ली की तबाही और बर्बादी के लिए जिम्मेदार हैं।
वहीं India News की मुहिम को लेकर कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा ने तारीफ की और कहा कि यमुना में सफेद झाग की मुहिम जो है वो कहीं ना कहीं India News की तरफ से जो शुरू की गई है वो यमुना की उस वास्तविक तस्वीर को दिखाता है जो बीते कुछ सालों में यमुना की नजर आ रही है।
आपको बधाई देते हैं कि आपने इस तरह का एक बीड़ा हाथ में उठाया है। ज़रूरी है, जब तक सरकारों को आप जगाएंगे नहीं, वो केंद्र में मोदी और शाह की सरकार हो या राज्य में अरविंद केजरीवाल की सरकार हो, तब तक छठ मनाने वाले यूं ही संघर्ष करेंगे कि साफ पानी कहीं मिल जाए जहां वो छठ मैया की आराधना कर सकें।
मौजूद हूँ अभी दिल्ली के यमुना घाट पे कालिंदी कुंज के पास में, और मेरे पीछे आप ये देख सकते हैं यमुना नदी है, जीवनदायिनी जिसको कहा जाता है। भारतीय सभ्यता में जिसको, जिस नदियों को माँ की श्रेणी दी गई है, माँ का दर्जा दिया गया है, उसकी ये स्थिति है कि ये पूरा झाग से भरा हुआ है और आप दूर तक देखेंगे आपको पूरी नदी जो है झाग से लिपटी हुई दिखाई देगी। और ये झाग जो है, जो केमिकल्स हैं जो पूरे दिल्ली के घरों से निकलते हैं, चाहे वो सर्फ के हों या साबुन के हों, जो तमाम तरह के कचरा है उसके जो रिएक्शन से बनता है वो झाग है। आप दूर तक देखेंगे वो एक दूसरे तरफ दिल्ली से सटा हुआ नोएडा है। नोएडा में आपको एयर क्वालिटी इंडेक्स जो ख़राब है पूरे एनसीआर में, उसकी स्थिति आप देखेंगे जो बिल्डिंग है वो आपको साफ दिखाई नहीं दे रही होगी, क्योंकि पूरे दिल्ली एनसीआर में एयर क्वालिटी इंडेक्स 300 तक का माना जा रहा है, 300 तक का जो है आंकड़ा छुआ गया है। अभी मैं आपको इस घाट पे जो गंदगी है वो दिखा देता हूँ। ये आप देखेंगे घाट है, घाट के जस्ट नीचे आप देखेंगे पूरा जो इलाका है वो दुनिया भर के कचरे से भरा हुआ है। ये देखेंगे किसी ने पूजा किया है तो उस पूजा, पूजा करने के बाद जो पूजा का जो कचरा होता है वो फेंका है। ये देखेंगे थर्मोकॉल है, जो कुछ सामान किसी ने कुछ लेके आया घर में खरीदा उसका जो होता है वो देखेंगे। ये देखिए नारियल, ये जो नारियल का है ये यहाँ रखा हुआ है। ये देखेंगे ये जो केमिकल होता है, क्योंकि ये सिंदूर और जो कुमकुम होता है वो अब रियल बनते नहीं है, ये केमिकल से ही बनाए जाते हैं। तो ये सब जो है यहाँ पे पड़ा हुआ है। और भी मैं आपको पूरी स्थिति दिखाता हूँ कि किस तरीके से है। पानी निकाल के मैं आपको दिखाऊंगा कि यमुना के अंदर जो पानी है वो पानी कितना खराब है। अब ये देखिए, ये मैं थोड़े से अंदर जाने की कोशिश कर रहा हूँ, हालांकि ये पूरा दलदल है तो उसमें ये देखिए ये पानी है और विजय अंकुश आपको दिखाएंगे करीब से कितना गंदा पानी है ये। और ये पानी बीओडी की बात करें, जो ऑक्सीजन डिजॉल्व है इसमें, वो बात करें तो बिल्कुल ही ख़त्म होगा। इसमें कैसे एक्वेटिक जो होते हैं प्राणी वो कैसे इसमें रह रहे होंगे, वो बहुत ही आश्चर्यजनक है। और पानी में जो जीवन है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो रहा होगा। अब ये देखेंगे कि कितना जो झाग है वो कितना ऊंचा है। सुबह के समय जब आप आते हैं तो अभी जो झाग की हाइट है वो लगभग दो फीट के है, चार फीट तक जो है झाग देखा जाता है। अब ये देखेंगे ये पानी है और पानी मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए कितना गंदा पानी है। और ये पानी जो छठ लोग करते हैं इसी पानी में करते हैं, वो इनके शरीर पे क्या फ़र्क पड़ता होगा, या जो व्यक्ति नदी के किनारे रहता है, क्योंकि मैं जब यहाँ खड़ा हूँ तो जो ये ऑक्सीजन यहाँ से आ रहा है वो मैं नाक में महसूस कर पा रहा हूँ, मुझे चक्कर सा आ रहा है, क्योंकि ये ऑक्सीजन शरीर में जाने के बाद बहुत ही ख़राब स्थिति उत्पन्न कर रहा है। अब ये देखिए ये कोई आए हैं और यहाँ पर ये कचरा डाल के चले गए हैं। ये स्थिति है यमुना नदी के किनारे की, यमुना नदी के घाट की, जिसको हम माँ का दर्जा देते हैं, वहाँ पे ये स्थिति है। ये देखिए कुछ वॉलंटियर्स जो हैं यहाँ पे साफ़ सफाई कर रहे हैं और जो प्लास्टिक है उसको निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि आ, क्योंकि प्लास्टिक हज़ारों साल लगते हैं उसको ख़त्म होने में। क्या नाम है आपका?
हर्षिता।
तो हर्षिता जी, आप जब सफाई करने आती हैं तो क्या-क्या गंदगी आपको दिखाई देती है?
हर तरीके की, लोग कुछ नहीं छोड़ते, प्लास्टिक हो, कपड़ा हो, बॉटल्स हो, पूजा का सामग्री हो, यहाँ तक कि कुछ बंद पैकेट्स में पता नहीं क्या सामग्री है या क्या है, बंद के बंद पैकेट्स लोग यहाँ पे डाल के चले गए हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये कितनी एक राइजिंग कंसर्न है। ये हमारी ड्यूटी है कि हम लोगों की अटेंशन इस तरफ लेके आएँ, क्योंकि अगर मैं एग्जांपल दूँ कोविड के टाइम का, जब लॉकडाउन लगा हुआ था तो इन्वायरमेंट आप देख सकते हैं कितना पॉजिटिव चेंज आया था इन्वायरमेंट में, पोल्यूशन का लेवल अपने आप ही हर जगह कम हो गया था।
क्योंकि मनुष्यों का जो हस्तक्षेप है प्रकृति के साथ में वो कम हो गया था। हर्षिता कह रही है कोरोना के समय में हस्तक्षेप जो था कम हो गया था, इस वजह से जो है पर्यावरण में थोड़ी सी सुधार आई थी। अब ये देख सकते हैं कुछ लोग और भी हैं, ये आपसे बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
सचिन गुप्ता।
तो सचिन भाई एक बात बताइए कि जब आप इस तरह के साफ सफाई करते हैं तो कब से आ रहे हैं, पहले ये बताइए ताकि दर्शक ये समझ पाए कि कितने साल से गंदगी यहाँ पर भरी हुई है।
हम पिछले तीन साल से रेगुलर आ रहे हैं। जब भी छुट्टी का दिन मिलता है या जब भी हमें समय मिलता है तो हम अपनी सेवा ज़रूर देते हैं। और आप जहाँ की गंदगी का आलम यह था, जहाँ आप खड़े हैं ना, तीन साल पहले आए होते तो आप यहाँ के पचास मीटर की दूरी पर भी खड़े नहीं हो पाते। आप देख रहे हैं मेरी सांस फूल रही है। सांस फूलने का कारण सबसे बड़ा यह है कि पानी के आसपास का जो एरिया है यहाँ पे आप सांस नहीं लेंगे। हमारे कई सारे ऐसे वॉलंटियर्स हैं जिनको लंग्स की दिक्कत हो गई है, उनके फेफड़ों ने काम करना बंद कर दिया है या काफ़ी हद तक कम कर दिया है। गंदगी का आलम इतना भरपूर है यहाँ पर कि लोग अपने घरों का कचरा तक नहीं छोड़ते। मानसिकता ये हो गई है प्रकृति को साफ रखना चाहिए, मगर हम क्या है प्रकृति को और गंदा करते चले जा रहे हैं।
तीन साल में हमने 160 से ज़्यादा ड्राइव चलाई है। जब भी हम ड्राइव चलाते हैं तो उस दिन तो ऐसा लगता है कि जैसे कि ये कोई पिकनिक स्पॉट है, मगर अगली बार जब हम आते हैं तो गंदगी का आलम पहले जैसे ही हमें मिलता है, उतनी बार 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 वही मिलता है।
जितनी बार सफाई करते हैं उतनी स्थिति खराब हो जाए। आपका क्या नाम है?
विकास गुप्ता।
तो विकास भाई एक बात बताइए कि जैसा इन्होंने कहा कि लोगों को बीमारी होने शुरू हो गए हैं जो अगल बगल में रहते हैं, जो वॉलंटियर्स काम कर रहे हैं यमुना के लिए, उनको दिक्कत होने लग रही है। मैं महसूस भी कर पा रहा हूँ क्योंकि जो वो आ रहा है ऑक्सीजन, जो वो मुझे नाक में मेरे जा रहा है तो मेरे जलन हो रही है, मेरी आंखों में, मेरे नाक में, मेरे फेफड़े में जलन सा हो रहा है। क्या लगता है कि इतना पैसा आ रहा है, मतलब कहाँ जा रहा है पैसा, क्या हो रहा है, स्थिति क्या है?
ये बिल्कुल इसमें कोई डाउट नहीं है। जो भी इन्होंने बोला ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम पिछले तीन साल से कंटिन्यू हर संडे को हम यहाँ यमुना क्लीनिंग क्लीनिंग के लिए आते हैं। 180 ड्राइव हो चुका है हमारा। यहाँ पे हर संडे को आके हम यहाँ पे सफाई साफ़ सफाई करते हैं। और नाक से जो बता इन्होंने बता रहा है लंग्स में दिक्कत हो गई है। बहुत सारे हमारे वॉलंटियर्स हैं जो हमारे साथ काम करते हैं, वो बिल्कुल सही बात है। बहुत लोगों की ऐसी प्रॉब्लम्स है जिनको सांस लेने में प्रॉब्लम्स हो गई है, लंग्स में दिक्कत हो गया है, ठीक है, कैंसर का थोड़ी बहुत दिक्कत आ गई है। हम कंटिन्यूसली आते रहते हैं। इससे हमें क्या ज़रूरत है? कोविड के टाइम में इन्होंने बताया और एक और मैम ने एक बताया कोविड के बारे में। कोविड के टाइम पे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या था? एयर पोल्यूशन, ये जल का, यही सारी चीज़ें की ज़रूरत पड़ती थी उस टाइम। तो ये सारी बातें सच है।
सच है।
हाँ।
मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। ये आप देखेंगे कि ये जो पूरे दिल्ली में जो यमुना पड़ता है, लगभग 22 किलोमीटर का यमुना, यानी कि यमुनोत्री जो यमुना का उद्गम स्थल है, वहाँ से जब यमुनोत्री निकल निकलती है, उसके बाद यमुना जब संगम में जाके मिलती है, इस पूरे अपने यात्रा में मात्र 22 किलोमीटर का जो दायरा है वो दिल्ली होके गुजरता है, दिल्ली में पड़ता है। यानी कि अगर हम प्रतिशत की बात करें तो मात्र दो प्रतिशत जो दिल्ली में है वो दायरा पड़ता है। इसमें अगर प्रदूषण की बात करें कि दिल्ली में कितने प्रदूषण, हम उसमें हस्तक्षेप हमारा कितना है, उसमें योगदान कितना है, तो लगभग छिहत्तर सतहत्तर प्रतिशत जो पूरा योगदान है दिल्ली यमुना को गंदा करने का, वो दिल्ली वासियों का जाता है या दिल्ली में रहने वाले जो लोग हैं वो जाता है। कचरा की अगर हम बात करें तो आप ये देखेंगे कि ये जो पूरा है ये झाग कैसे बनता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। वो आपको दूर दिखाई दे रहा होगा, जब पानी अपने बहुत फुल स्पीड में जब आ रहा है तो वो एक वॉशिंग मशीन टाइप में जो एक जो सर्कुलेट घूमने वाली जो मशीन होती है उस तरीके का क्रिएट कर रहा है और उस क्रिएशन से ही ये पूरी झाग जो है वो बन रही है। यानी कि पूरे दिल्ली से जो भी कचरा, जो भी घर से जो भी हाउस होल्ड जो भी कचरा निकलता है या जो भी हम सर्फ या साबुन या कोई भी ऐसी चीज़ जो फास्फेट या अमोनिया से बना हुआ है वो हम इस्तेमाल करते हैं, तो उसका जो पूरा कचरा है वो बिना ट्रीटमेंट किए हुए ही दिल्ली के इस यमुना नदी में बहाया जाता है, जिसका परिणाम ये होता है कि ये झाग पूरा जो है वो आपको दिखाई देता है। और भी कुछ वॉलंटियर है वो आ रहे हैं और हाथ में बॉटल लिए हुए हैं।
रुक रहे हैं छोटे से ब्रेक के लिए, खबरों का सिलसिला जारी।